सर अब भारत की बात करें तो भारत भी दुनिया की पांचवी बड़ी इकॉनमी बनने जा रहा है और यूके को भी पीछे छोड़ दिया है। हालांकि पर कैपिटा इनकम हमारी कम हो पर इकॉनमी हमारी यूके से भी बड़ी हो, होती जा रही है।
देखो, अब इसमें दो चीज़ें हैं। पहले तो हम पांचवी सबसे बड़ी बन गए हैं, यूके से हम आगे निकल गए हैं।
जी। जी।
अभी हम उनके इलेक्शंस की बात कर रहे थे, ये एक और चैलेंज है किसी किसी भी प्राइम मिनिस्टर के लिए पब्लिक को ये बताना जी वो पांचवीं नंबर इकॉनमी थे, हम छठे पे आ गए, ऐसा क्यों हो गया, इसको लोग कई बार ऐसे ले लेते हैं।
जी। जी। जी।
पर पर कैपिटा इनकम आपने हालांकि बोला कि हमारी कम है पर पांचवें नंबर पे आ गए, पर मेरे को लगता है पर कैपिटा इनकम ज़्यादा क्रिटिकल पार्ट है।
जी। जी। जी।
हम 140 करोड़ लोग हैं, राइट, वो 6 करोड़ लोग हैं, तो आप उसके हिसाब से देखिए कि हमें कहाँ पे पहुँचना है।
जी। हम्म। जी।
और मेरे को ये लगता है कि we should take pride in whatever we have achieved, पर हमारे गोल्स क्लियर होने चाहिए कि हमारे हर हिंदुस्तानी को एक डिग्निफाइड लाइफ, एक हेल्दी लाइफ, प्रॉपर एजुकेशन, अपने ड्रीम्स, अपने पैशन, अपने स्किल्स को you know आगे बढ़ाने की एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करना, ये एक देश का काम है।
जी। जी।
कभी भी परफेक्ट देश नहीं बनते, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है वो हमने कभी अचीव नहीं करना है, बट हर रोज हम उस आइडियल के और पास जाएं, ये हमारा गोल होना चाहिए।
जी। हम्म।
हर कभी जीरो करप्शन नहीं होनी है, मैंने तो अभी बोला कि डेमोक्रेसी, बट हर रोज वो करप्शन मिनिमम हो जाए, राइट।
जी। जी। जी।
कभी एब्सोल्यूट इक्वालिटी नहीं आनी है, पर हर रोज वो अनइक्वालिटी कम होती जाए, इनइक्वालिटी कम होती जाए, वो एक क्रिटिकल पार्ट है।
जी। जी।
कभी भी बेसिकली you know क्या बोलते हैं, बीमारी ख़त्म नहीं होनी है, पर वो कम होती जाए।
जी। जी।
तो ये मेरे को लगता है एक आइडियल भारत का हमारा एक जर्नी है, it's an infinite game, सारी ज़िंदगी हमने इसी तरफ चलते रहना,
ji. जी। तो भारत की जो दौड़ है, भारत की जो कंपटीशन है, वो और देशों की बजाय अपने साथ होना चाहिए कि कल का भारत था, मैं मुझे मुझे आज उसे उससे बेहतर भारत बनाना है।
बस बिल्कुल, that is the goal.
जी।